ओ हाय नमस्ते। तो दोस्तों, मैंने आपको बताया था कि imunity Task है Bigg Boss के घर में और यहाँ पे दिल, दिमाग और दम के बीच में कंटेंडर्स ने आपस में एक एक कंटेंडर्स को चूज कर लिया है। बिग बॉस के बिग हाउस में दम के मकान से कोई भी चूज नहीं हुआ क्योंकि आपस में ही लड़ते रह गए, कोई डिसाइड ही नहीं कर पाए ये लोग। फिर उसके बाद अगर बात करें तो अब यहाँ पे बिग बॉस के बिग हाउस में आ, दिल के मकान से आते हैं नील और दिमाग के मकान से आते हैं अरुण, और इन दोनों के बीच में हो रहा है घमासान। टास्क क्या है मैं आपको डिटेल के साथ बताता हूं। उससे पहले khanzadi के fans के लिए गुड न्यूज भी है इसमें, तो चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आपने मेरा नया चैनल राहुल बुच कॉमेडी नहीं देखा है, कमेंट सेक्शन में मैंने लिंक पेस्ट कर दिया है, एक बार जाइए, जाके ढेर सारा प्यार बरसा दीजिए। अब यहाँ पर क्या हुआ है मैं आपको बताता हूँ। तो बेसिकली दो लोगों की टीम बनाई है, रेड टीम और ब्लू टीम, ठीक है। रेड टीम के कर-, कार्यकर्ता जो हैं वो अरुण बना दिए गए हैं, ब्लू टीम के कार्यकर्ता जो हैं वो नील बना दिए गए हैं, ठीक है। अब बिग बॉस के मैदान में एक मैप को प्लेस कर दिया गया है और उसमें जो है डिफरेंट डिफरेंट जो एरिया है घर के उनको मार्क कर दिया गया है, ठीक है। हर एक कंटेंडर को दो दो लोगों को चूज करना है जो कि उनकी तरफ से खेले, मतलब नील के दो और अरुण के दो, ठीक है, उनकी तरफ से खेले, प्ले करे। एंड कंटिन्यूसली उनको जो है उन्हें सोल्जर की तरह उन डिफरेंट डिफरेंट एरियाज में, अ, जो है रख, रखना है एंड घर के डिफरेंट डिफरेंट एरियाज को कवर करना है जो वो मैप में है। अब फिर उसके बाद वो सोल्जर को इधर उधर रिमूव भी कर सकते हैं, मतलब इसकी ड्यूटी वहां, उसकी ड्यूटी वहां, ऐसे भी लगा सकते हैं, राइट। अब क्या है आ, दोस्तों, आ, चार तो हैं ये जो फाइट कर रहे हैं और दो कंटेंडर्स हैं, एंड बाकी जो हाउसमेट्स हैं उनको चूज करना है, आ, कि वो किसको सपोर्ट करेंगे और किसको अपोज करेंगे। जो बाकी बचे हुए कंटेंडर्स हैं वो चूज करेंगे कि किनको आप सपोर्ट कर सकते हैं। अरुण, मतलब मान लीजिए अगर अंकिता है, अंकिता को अगर चूज नहीं करते हैं वो अपनी टीम में अरुण, तो अरुण को सपोर्ट कर सकती है, इग्नोर कर सकती है या फिर ये कर सकती है। ये बेसिकली उनको रखना है, ठीक है। khanzadi, khanzadi के fans के लिए गुड न्यूज है, फाइनली khanzadi को संचालक बना दिया गया है दोस्तों। और ऑन ग्राउंड इस टास्क को दो घंटे के अंदर लगभग टू आवर्स ऑन ग्राउंड इसको परफॉर्म कर रहे हैं ये लोग, ठीक है। अब यहाँ पे जिस भी कंटेंडर के पास मैक्सिमम सोल्जर होंगे स्टैंडिंग में तो उसी को ही मिलेगी इम्यूनिटी, क्योंकि बाकी के कंटेंडर्स को चूज करना है तो आई एम श्योर नील को ज्यादा लोग पसंद नहीं करते हैं एज कंपेयर टू अरुण। अरुण के पास ज्यादा लोग आएंगे। अ, देखो मुझे लगता है दम वाले तो सब अरुण के पास ही जाएंगे, एक्सेप्ट सना। सना का मुझे थोड़ा डाउट लगता है, बट ऐसा देख के लग रहा है। तो ये टास्क है, अब कौन जीता कौन नहीं वो मैं आपको बताता हूं जैसे ही मुझे सेट से अपडेट मिलती है।